Hello guys welcome to my YouTube channel हम यहाँ पे jkssb account assistant का syllabus कर रहे हैं। हमने अभी तो बहुत सारे टॉपिक किए हैं। अगर आपने वो टॉपिक्स नहीं देखे हैं तो आप CHANNEL पे जाके देख सकते हैं। और आज हम करने जा रहे हैं PANCHAYATI RAJ ACT 1989, जिसका हमने पहला LECTURE किया है। आज हम दूसरा LECTURE करने जा रहे हैं उसी के ऊपर। तो अभी तक आपने वो पहला LECTURE नहीं देखा तो पहले आप वो LECTURE देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो हम चैप्टर फाइव तक हमने पहले वाले इसमें किया था, LECTURE में किया था। तो आज हम चैप्टर सिक्स से आगे कर, करने जा रहे हैं और जितना हो सके इसी ही वीडियो में ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। थोड़ा लंबा है ये टॉपिक, फिर भी हम ट्राई करेंगे कि इसी ही वीडियो में पूरा ये टॉपिक ख़त्म किया जाए। तो इससे पहले आपके लिए इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं कि इससे पहले हमने वार्ड मजलिस के बारे में पढ़ा था। आप हमने उससे पहले हमने वार्ड मजलिस के बारे में पढ़ा था, हल्का मजलिस के बारे में पढ़ा था, हल्का पंचायत के बारे में पढ़ा था, उसके इलेक्शन के बारे में पढ़ा था, प्रोसीजर के बारे में पढ़ा था, फंक्शन के बारे बारे में पढ़ा था उनके। तो वो सब हमने चैप्टर नंबर फाइव तक किए थे। आज हम करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर सिक्स और ये है सेक्शन ट्वेंटी सेवन। <clears throat> तो section twenty seven deals with BDC यानी block development council. Block development council के साथ डील करता है कौन सा chapter <clears throat> chapter number chapter number six, chapter number six और section twenty seven deals with किसके साथ है, ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल के साथ। तो इस सेक्शन ट्वेंटी सेवन में क्या दिया गया है कि कहा गया है कि एक आ, क्या होना चाहिए, एक ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल होना चाहिए जिसका नाम किसके ऊपर हो, होगा, उसी ही ब्लॉक के नाम के ऊपर होगा। मतलब अगर को, कोई जगह है उसका कुछ नाम है ए बी सी, तो उस वहाँ पे जो ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल बनेगा उसका नाम भी उसी जगह के नाम से होगा। A B C block development council कहा जाएगा उसको, ऐसे आ, उसी आ, नाम पे, जगह के नाम पे वो बी डी सी होगा, ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल। और इसी में दूसरा सब सेक्शन कहता है कि आ, कि एक बॉडी होना चाहिए, एक बॉडी होना चाहिए जो कि जिसका क्या होना चाहिए, एक कॉमन सील होना चाहिए उस बॉडी का। और वो सील उस मतलब बॉडी जो बनेगा वो कोऑपरेट होगी ना, कोऑपरेटिव हम बोलते हैं, तो उसके नाम पे होना चाहिए वो सील, कॉमन सील होना चाहिए उसी कोऑपरेटिव के कोऑपरेटिव के नाम पे होना चाहिए। और उसको <clears throat> कैसे रन किया जाएगा, वो जिस तरह गवर्नमेंट रूल रेगुलेशन दिए गए हैं उसके ऊपर जो स्ट्रिक्टली उस रूल रेगुलेशन को फॉलो करके उस जो भी प्रिस्क्राइब रूल रेगुलेशन है, कंडीशन है, उसके ऊपर वो चलना चाहिए, ऐसा कहा गया है section twenty seven, section twenty seven उसके सब सेक्शन टू में। तो इसके बाद थ्री क्या बताता है, बी डी एस क्या मतलब बी डी एस में क्या क्या मतलब उसमें कंसिस्ट होगा, क्या क्या होगा ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल में। उसमें होगा पहला एक चेयरमैन होगा, और दूसरा क्या होगा कि ऑल सरपंच एंड हल्का पंचायत ऑफ पर्टिकुलर ब्लॉक, और जो सरपंच और हल्का पंचायत के वो हल्का पंचायत होगा किसका, पर्टिकुलर ब्लॉक का, उस ब्लॉक का जो भी हल्का पंचायत होगा या सरपंच होगा मतलब सरपंच, हल्का पंचायत सरपंच, हल्का पंचायत का सरपंच होता है ना। मतलब कह रहे हैं कि एक तो चेयरमैन होगा और वो सारे सरपंच होंगे हल्का पंचायत के जो कि उस ब्लॉक के अंदर आता है। तो इसके बाद रिजर्वेशन की बात करें तो जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा था कि रिजर्वेशन कैसे होता है, सरपंच और पंच के पंच के लिए कैसे रिजर्वेशन होता है। वहाँ पे मतलब वहाँ पे था कि जैसे कि वहाँ पे वन थर्ड दिया गया था किसके लिए, वुमेन के लिए रिजर्वेशन दिया था, एसटी के लिए था, एसटी के लिए था, एससी के लिए था, वो पॉपुलेशन बेस पे था। तो इस तरह का रिजर्वेशन इस आ, कि, किसमें भी होगा, ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल में भी उसी तरह का सेम रिजर्वेशन होगा। ये किसमें दिया गया है, सब सेक्शन, ये sub section three of section twenty seven में दिया गया। इसके बाद आता है ट्वेंटी एट। थोड़ा वीडियो तेज़ होगा क्योंकि हमें यहाँ टॉपिक बहुत लंबा पड़ेगा इसीलिए। इसके बाद ट्वेंटी एट, सेक्शन ट्वेंटी एट में क्या बताया गया है, chairman, vice chairman and secretary के बारे में बताया गया है। किसमें, सेक्शन ट्वेंटी एट में। ए पर्सन वो मतलब क्वालिफिकेशन क्या होगा किसके लिए, बीडीसी के, बीडीसी को क्वालिफाई करने के लिए, तो वो होगा अगर कोई आ, कोई भी पंच या सरपंच होगा आ, किसी भी हल्के से वो इलेक्टेड हो के आ, इलेक्टेड हो के आ गया तो वो एज ए चेयरमैन वो अपॉइंट हो सकता है। उसकी क्वालिफिकेशन ये है कि वो सरपंच या पंच होना चाहिए किसका, किसी भी हल्के का, उसी जगह का, उसी ब्लॉक का। तो ये किस बारे में बता रहा है, चेयरमैन के बारे में। If any panch or sarpanch is elected his post become vacant. अगर कोई भी सरपंच या पंच अगर इलेक्ट हो जाए एज ए चेयरमैन तो उसका पोस्ट क्या होगा, खाली हो जाएगा और उस पोस्ट पे जल्द ही इलेक्शन या किसी भी नॉमिनेशन या किसी भी प्रोसीजर वो जो भी प्रिस्क्राइब दिया गया है गवर्नमेंट के थ्रू, उसके ऊपर <clears throat> क्या किया जाएगा, उस वैकेंट सीट को फिलअप किया जाएगा। इसके बाद सेक्शन 28 के सब सेक्शन 2 में फिर क्या कहा गया है कि वाइस चेयरमैन की बात किया गया है कि वो कैसे इलेक्टेड होगा, वो भी उसी में से ही इलेक्टेड होगा। वो जो अभी B D B D C है, ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल में जो जो भी है वहाँ पे चेयरमैन था, आल सरपंच ऑफ हल्का पंचायत था, उसी में से ही क्या वो जो वाइस चेयरमैन है वो भी अमंग देम उन्हीं में से ही किसी को चुन के वाइस चेयरमैन बनाया जाएगा। इसके बाद आता है कि <clears throat> भी जो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर की बात करता है वो कौन होगा, shall be the secretary of BDC. वो कौन होगा, सेक्रेटरी होगा किसका, बीडीसी का सेक्रेटरी होगा कौन, ब्लॉक डेवलपमेंट जो ऑफिसर वहाँ पे है वो बी जो ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल का क्या होगा, सेक्रेटरी होगा, सेक्रेटरी होगा। तो इसके बाद आता है हमारा ट्वेंटी नाइन, सेक्शन ट्वेंटी नाइन की बात करें तो इसमें टर्म और ऑफिस की बात किया गया कि टर्म्स क्या है, ऑफिस क्या, मतलब उस ऑफिस के टाइम पीरियड के बारे में बात किया गया है। तो इसमें चेयरमैन जो होगा वो वो पाँच साल के लिए होगा। जिस दिन वो नॉमिनेट किया जाएगा, जिसको उसको चेयरमैन बनाया जाएगा, उस दिन से वो पाँच साल के लिए होगा, उसका ऑफिस चलेगा। <clears throat> जिस दिन उसको डिक्लेयर किया जाए elected as such election authority के द्वारा जिस दिन उसको डिक्लेयर किया जाएगा उसी दिन से पाँच साल के लिए वो उसका ऑफिस चलेगा, उसका टेन्योर पाँच साल के लिए चलेगा। ये किस में दिया गया है, सिक्स कब पुट इन किया था ये? ये सिक्स ऑफ़ 2014 को पुट इन किया था इसमें। तो इसके बाद दूसरा आता है सेक्शन ट्वेंटी नाइन में term of office of vice chairman की बात करते हैं और दूसरा जो मेंबर्स है उसकी बात करें तो उस, उसका जो ऑफ़िस है वो भी सेम उसी तरह है जैसे कि सरपंच का वो चलता है। जब तक वो सरपंच है उतने टाइम पीरियड तक वो इस उसका टर्म ऑफ़ ऑफ़िस चलता रहेगा। तो ये था 29 का। अब ये 30 की बात करें, सेक्शन 30 सेक्शन 30 में किस चीज़ की बात किया गई है? रिमूवल ऑफ़ चेयरमैन की बात की गई है। चेयरमैन को कैसे रिमूव किया जाए, वो जो चेयरमैन अपॉइंट हुआ है तो उसको टू थर्ड मेजोरिटी के साथ वोटिंग करके वहाँ पे टू थर्ड अगर मेजोरिटी हो, वहाँ पे जो भी है जितने भी नंबर हैं उसका टू थर्ड अगर मेजोरिटी के साथ वो अगर बिल पास किया जाए कि मतलब रिमूवल का ये पास किया जाए तो वो अपना उसको चेयरमैन को अपना ऑफिस छोड़ना पड़ेगा। मेजोरिटी जो भी हल्का पंचायत और block at special meeting convenes for the purpose, उसके लिए मतलब स्पेशल मीटिंग बुलाया जाएगा और उसका टू थर्ड मेजोरिटी होगा तो उसको खारिज, उसको अपनी जगह से हटाया जाएगा। मगर उसका भी कुछ ये है कि ग्राउंड है जिसके बिना पे वो कर सकते हैं, जैसे कि अगर मिसकंडक्ट किया तो वो लोग इस मीटिंग को बुलाएँगे, या ड्यूटी अगर अच्छे से नहीं कर पाए, या जो भी सब सेक्शन ये सेक्शन सिक्स में आता है रूल्स रेगुलेशन, अगर उसके हिसाब से अगर डिसक्वालीफाई हो तो उसको अपना सीट छोड़ना पड़ेगा चेयरमैन को टू थर्ड मेजोरिटी के साथ अगर उन्होंने अगर पास किया इस बिना पे, इस ग्राउंड पे। तो इसके बाद अभी तक हम कर रहे थे चैप्टर सिक्स, तो हम अब करने जा रहे हैं चैप्टर सेवन। चैप्टर सेवन की बात करें तो इसमें किसके बारे में जिक्र किया गया है? Power and function of BDC के बारे में बात किया है चैप्टर नंबर सेवन में। तो सेक्शन इसमें सेक्शन थर्टी वन है। सेक्शन थर्टी वन की बात करें तो पावर फंक्शन ऑफ बीडीसी की बात करें तो इसमें जो सबसे ये should perform function specific in schedule eleven जैसे कि परफॉर्म्स फंक्शन स्पेसिफिक इन उसको मतलब जो फंक्शंस है, जो बीडीसी का फंक्शन है वो किसमें दिया गया है? शेड्यूल एलेवन ए में दिया गया है, तो उसके हिसाब से इसका फंक्शन है। जैसे कि सब सेक्शन वन में दिया गया है थर्टी वन के, इसमें दिया गया कि जो ऑल पंचायत लेवल प्लान जो भी होगा उनको कंप्लीट करना है, आ, उनको देखना है इसका, और उसको टाइम रहते ही सबमिट करना है किसके पास? District planning and development board for integration with district plan. उसको इंटीग्रेट करने के लिए डिस्ट्रिक्ट प्लान के साथ किसको सबमिट करना है, सबमिशन करना है डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग डेवलपमेंट बोर्ड को। किसके द्वारा करना है? बीडीसी के द्वारा। जो भी पंचायत लेवल के प्लान्स है उन सबको कंप्लीट करके वक्त पर district planning and development board को सबमिट करना है इनको, ताकि उस चीज़ को डिस्ट्रिक्ट प्लान में आ, आ, उस उनकी जो भी ये है प्लान्स है वो सब उनकी जो डिस्ट्रिक्ट प्लान है उसमें ऐड किया जाए।
तो उसके बाद आता है इसमें और एक बात कहा गया है कि preparation of all B block level plans जैसे कि ऊपर दिया गया same as in point five में बताया गया है कि जैसे कि प्रिपेयर करना है, फिर जो ब्लॉक डेवलपमेंट ये ब्लॉक लेवल, अब पहले तो ऊपर पंचायत लेवल का था प्लान्स था, अब यहाँ पे ब्लॉक लेवल का है, ब्लॉक लेवल का जो भी प्लान्स वगैरह है उन सबको भी टाइम पे सबमिट करना है, कंप्लीट करके सबमिट करना है किसको, district plan and development board को। तो इसी थर्टी सी के सब सेक्शन थ्री में आ, क्या दिया गया कि कंस्ट्रक्शन, मेंटेनेंस एंड जो सुपरविजन है आ, जो हल्का पंचायत के अंदर आता है कम्युनिकेशन सिस्टम, उन सब का भी इनका इनके ऊपर इनके पास उन सबको के ऊपर भी पावर है, मतलब ये उन सबको भी मेंटेन कर सकते हैं, उन सबको देख वेख सकते हैं, इनका अगर कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो उन सबको ये एडजस्ट कर सकते हैं। तो इनका पावर है ये इनके पास, और फंक्शन भी कह सकते हैं कि ऐसे ऐसे ये अपना फंक्शन कर सकते हैं। तो एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें या टेक्निकल गाइडेंस या हल्का पंचायत या अगर कोई भी हल्का पंचायत में कोई काम चल रहा है तो उसको देखभाल करना, उसको देखते रहना टाइम टू टाइम, उसको कैसा काम कैसा चल रहा है उन सबको देखना, ये किसका काम है, फंक्शंस आता है इसमें, बीडीसी के फंक्शंस में आता है ये सब। और भी बहुत सारे हैं जैसे कि एनिमल हस्बेंड्री की बात करें या रूरल डेवलपमेंट की बात करें, उन सबको प्लान, उन सब की जो भी चीज़ें हैं उनको सुपरवाइज करना इनका काम है, फंक्शन है। तो जैसे कि और एक चीज़ें दिया गया है इसी चीज़ में कि जो अलग अलग स्कीम्स होते हैं जैसे एम जी नरेगा या मिड डे मील्स या रूरल लाइवलीहुड मिशन है, ये सब इन सबको मॉनिटर करना भी इनका फंक्शन है। इन जो बीडीसी है इन सब का काम क्या है कि इन सबको टाइम पर टाइम मॉनिटर करना है कि कैसे चल रहा है, बेनिफिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये सब देखना किसका काम है, बीडीसी का काम है, ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल का काम है। ये किसमें दिया गया है, सेक्शन थर्टी वन में दिया गया है। अब आते हैं हम सेक्शन थर्टी टू की बात करते हैं। अगर सेक्शन थर्टी टू की बात करें तो इसमें क्या दिया गया है कि <clears throat> जो power and function of chairman और वाइस चेयरमैन का पावर और फंक्शन। अब ऊपर क्या दिया था, ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल का पावर एंड फंक्शन दिया था। अब यहाँ पे चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का क्या आ, ये होगा, पावर और फंक्शन होगा, दिया गया है किसमें, ये सेक्शन थर्टी टू में। इन द एब्सेंस ऑफ, अगर चेयरमैन एब्सेंट होगा तो उस वक्त कौन हेड करेगा किसी भी मीटिंग को, प्रेजेंटिंग कौन करेगा, ये करेगा हम, हमारा वाइस चेयरमैन करेगा किसी भी मीटिंग को हेड। तो उसके बाद आता है कि in the absence of chairman या vice chairman shall exercise general control and supervise over the staff and affair of the BDC. अगर अगर चेयरमैन एब्सेंट होगा तो वाइस चेयरमैन पूरा काम संभालेगा, जो भी जो ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल का काम है वो सब वो कौन संभालेगा, फिर वाइस चेयरमैन संभालेगा। उसकी जगह पे जो भी मतलब जनरल कंट्रोल होता है वो सब ये क्या करेगा, वाइस चेयरमैन उस सारे अफेयर को, बीडीसी की जो भी अफेयर है उन सबको वो कंट्रोल करेगा। इसके बाद आता है हमारा, ये था थर्टी टू, सेक्शन थर्टी टू की बात करें तो अब आ रहा है हमारा थर्टी, सेक्शन थर्टी थ्री की। अगर थर्टी थ्री की बात करें तो ये Remuneration to chairman and member, और जो भी रिन्यूमरेशन है वो उसकी बात कर रहे हैं किसमें, आर्टिकल आर्टिकल नहीं, सेक्शन थर्टी थ्री में। तो इसमें क्या कहा है कि प्रिस्क्राइब जो भी टाइम टू टाइम गवर्नमेंट का रूल के हिसाब से उनको जो भी तनख्वाह या कुछ है दिया गया है वो मिल, मिल मिलता रहेगा, उनको मिलेगा। और जो चेयरमैन और बीडीसी है उसको भी मतलब टाइम टू टाइम क्या आएगा, जो भी प्रिस्क्राइब है गवर्नमेंट के द्वारा टाइम टू टाइम पे वो उनको मिलता रहेगा। ये किसमें कहा गया है, सेक्शन थर्टी थ्री में कहा गया है। तो हमारा चैप्टर नंबर सेवन, इसमें क्या क्या दिया गया था, एक तो <clears throat> power and function of BDC दिया गया था, दूसरा जो power and function of chairman and vice chairman दिया था, और तीसरा हमारा जो payment for chairman and members के लिए जो भी पेमेंट होगा वो दिया गया था। इसके बाद आते हैं हम चैप्टर नंबर एट। अगर चैप्टर नंबर एट की बात करें तो ये सेक्शन थर्टी फोर इसमें आता है। तो ये किस बारे में बात करता है, प्रॉपर्टी एंड फाइनेंस के बारे में बात करता है। जो भी बीडीसी का प्रॉपर्टी या फाइनेंस होगा वो कैसे होगा और उनके पास क्या पावर होगा, इस बारे में बात करता है। फाइनेंस के रिलेटेड क्या पावर होगा वो इसमें बात करता है। तो सेक्शन थर्टी फोर में क्या कहता है कि जो भी बीडीसी है उनके पास पावर होगा कि वो जो प्रॉपर्टी एक्वायर कर सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं, और या वो डिस्पोज भी कर सकते हैं, या वो किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट में जा सकते हैं अकॉर्डिंग टू रूल। रूल के जो रूल, जो भी रूल उस वक्त लागू होगा उसके हिसाब से वो किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट में भी जा सकते हैं। तो ये इनका पावर है, इनके पास पावर है, ये लोग कर सकते हैं इसमें बीडीसी। तो इसके बाद दूसरा आता है कि कहता है कि इसी सेक्शन थर्टी फोर में कि एक बीडीसी, जो बीडीसी फंड होना चाहिए बोल रहे हैं, जो कि फंड कहाँ से होगा, जो फंड फ्रॉम गवर्नमेंट, गवर्नमेंट से एक गवर्नमेंट से जो भी फंड है वो एक बीडीसी फंड फंड करके ये फंड स्टोर या जहाँ पे फंड्स जमा हो ऐसा कुछ बनाना चाहिए, बना कंस्टिट्यूट होना चाहिए कि जिसमें गवर्नमेंट के वहाँ से फंड आए और वो जो फंड आए वो वहाँ कहाँ पे हो, कहाँ पे आ जाए, बीडीसी फंड में आ जाए। तो इसके बाद आता है कि इसके बाद और एक इसमें एक पॉइंट है कि <clears throat> और वो जो भी फंड आए या उनके पास फंड जमा हो तो वो इनके पास जो बीडीसी है इनके पास पावर दिया गया है कि ये इसको यूज़ कर सकते हैं, ऑपरेट कर सकते हैं, अपने इसमें डेवलपमेंट कामों में यूज़ कर सकते हैं उस चीज़ को। इस चीज़ का पावर दिया गया है कि इसमें सेक्शन थर्टी फोर में। इसके बाद आता है हमारा, ये था हमारा चैप्टर एट। अब चैप्टर नाइन की बात करें तो इसमें क्या दिया गया है कि procedure for conduct of business, अब कैसे उनका जो बिजनेस चलेगा, <clears throat> सिस्टम चलेगा, उस चीज़ का ये प्रोसीजर दिया गया है किसमें, चैप्टर नंबर नाइन में। तो पहले आता है कि सेक्शन थर्टी फाइव, थर्टी फाइव की बात करें तो इसमें मीटिंग्स के बारे में बात किया, जैसे कि इसमें सब सेक्शन है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस हम पढ़ रहे हैं बस। तो <clears throat> इसमें क्या है कि ये कहते हैं इस जो सेक्शन 35 है इसमें क्या कहता है कि एक मीटिंग होना चाहिए एक महीने में, और उसका जो चेयरमैन होगा, जो भी चेयरमैन होगा वो उसका हेड होगा, वो उस मीटिंग को हेल्ड करेगा। तो अगर उसका, अगर वो जो चेयरमैन अपॉइंट किया गया था अगर वो एबसेंट हो तो उसके जगह पे कौन उसको ये हेड करेगा, वाइस चेयरमैन करेगा। मगर एक बात है कि सबसे जो पहला मीटिंग होगा जब बीडीसी बनेगा तो उस वक़्त का जो पहला मीटिंग होगा वो कौन करेगा, उस, उसका हेड, उसको हेल्ड कौन करेगा, चेयरमैन नहीं करेगा उसको, फिर उस वहाँ का जो भी प्रिस्क्राइब अथॉरिटीज़ है वो जो भी जिसको भी अपॉइंट करेगा वो पहला, सबसे पहला जो बीडीसी का आ, मीटिंग है उसको हेल्ड करेगा। तो इसके बाद इसी सेक्शन 35 में दिया गया है कि प्रोसीजर ऑफ कंडक्टिंग जो बिजनेस एंड मेंटेन जो रिकॉर्ड है या बीडीसी में भी प्रिस्क्राइब जिससे रूल दिया गया है chapter tenth holding of election है जैसे कि उसमें दिया गया है उस तरह इनका जो प्रोसीजर होगा, किस तरह ये चलेगा, कैसा प्रोसीजर होगा, वो सब इस चैप्टर नंबर टेन में दिया गया है, उसके हिसाब से ये चलेगा। तो इसका सेक्शन 35 का बस इतना ही है। इसके बाद आता है हमारा ये हमारा चैप्टर नंबर नाइन था। अब चैप्टर नंबर टेन की बात करते हैं। तो चैप्टर नंबर टेन की बात करें तो ये डील करता है होल्डिंग ऑफ इलेक्शन, जो मैंने ऊपर कहा था कि कैसे इलेक्शन को होल्ड किया जाए। तो इसका सेक्शन, ये सेक्शन 36 आता है इस चैप्टर में। तो इसमें क्या स्टेट इलेक्शन कमीशन के बारे में किया बताया गया है, जो कि ये कब पुट इन किया था, ये 2014 में, सिक्स्थ ऑफ 2014 के इसके तहत यहाँ पे पुट इन किया गया था। तो इसमें क्या कहता है कि सुपरवाइज या डायरेक्ट या कंट्रोल ऑफ जो प्रिपरेशन ऑफ इलेक्टोरल रोल है, इलेक्टोरल रोल का प्रिपरेशन या सुपर उसको सुपरवाइज करना या डायरेक्ट करना, वो कंडक्ट जो भी इलेक्शन के लिए जो भी प्रोसीजर है उस प्रोसीजर को कौन ये करेगा, स्टेट इलेक्शन कमीशन करेगा। ये सब जो भी प्रिपरेशन या इलेक्टोरल रोल बनाएगा वो कौन बनाएगा, स्टेट इलेक्शन कमीशन बनाएगा। इलेक्शन अथॉरिटी या उस इलेक्शन अथॉरिटी को क्या कहा कहते हैं हम, स्टेट इलेक्शन कमीशन कहते हैं उस अथॉरिटी को, इन सिंपल वे। अब उसी इसी 36 सेक्शन 36 में और एक बात भी कहा गया है कि जो मेंबर्स होगा वहाँ पे जो स्टेट इलेक्शन कमीशन में वो कौन कौन मतलब किस तरह अपॉइंट होंगे। आ, ये जो इलेक्शन कमिश्नर है टू बी अपॉइंट पर जो भी मतलब स्टेट इलेक्शन कमीशन में जो इलेक्शन कमिश्नर होगा वो कौन अपॉइंट करेगा, वो गवर्नर द्वारा अपॉइंट करेगा, किसके रिकमेंडेशन पे, जो भी वहाँ पे जो कमेटी बनाया होगा मतलब जो भी कम्युनिटी बनाएगा उस कम्युनिटी में कौन कौन होंगे आपके लिए कहूँ दूँ तो उसमें हमारा चीफ मिनिस्टर होगा और senior senior minister to be nominated by the chief minister, कुछ सीनियर मिनिस्टर होंगे जिसको नॉमिनेट किया जाएगा चीफ मिनिस्टर के द्वारा, और स्पीकर होगा लेजिस्लेटिव असेंबली का, और मिनिस्टर होगा इंचार्ज panchayat का जो मिनिस्टर है वो इंचार्ज जो भी होगा वो होगा उस जो कम्युनिटी में, और लीडर ऑपोजिशन होगा इन लेजिस्लेटिव असेंबली में। ये सब कम्युनिटी क्या करेगा, रिकमेंडेड करेगा, ये जो कम्युनिटी बनाए ये रिकमेंडेड करेगा एक नाम किसके लिए, इलेक्शन कमिश्नर के लिए का, का नाम किसको रिकमेंडेड करेगा, ये गवर्नर को करेगा, और गवर्नर जाके फिर अपॉइंट करेगा किसको, इलेक्शन कमिश्नर को। तो इसके बाद इसी में ही एक और बात कहा गया कि क्वालिफिकेशन के बारे में कहा गया कि जो क्वालिफिकेशन होगा इलेक्शन कमिश्नर का वो क्या होगा, फिर वो ज़रूरी तौर पर एक सिविल सर्वेंट होना चाहिए, चाहे यूनियन ऑफ इंडिया यूनियन में हो, चाहे यूनियन यूनियन जगह यूनियन गवर्नमेंट में हो या स्टेट गवर्नमेंट में हो, तो जहाँ पे भी हो मगर वो सिविल सर्विस होना चाहिए, और मगर उसका रैंक कम से कम कमिश्नर या सेक्रेटरी उनका होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए, तब जाके वो अपॉइंट हो सकता है। और उसको नॉलेज होना चाहिए उस जगह उस चीज़ के बारे में, एक्सपीरियंस होना चाहिए मैटर जो इलेक्शन के मैटर के बारे में, तो तब जाके वो अपॉइंट हो सकता है as an state election commissioner, otherwise he was not qualified. तो इसके बाद आता है सेक्शन, ये था हमारा section thirty six, thirty six A. Thirty six A में किस बारे में कहा गया है कि टर्म ऑफ ऑफिस, जो भी ऑफिस जो इलेक्शन स्टेट इलेक्शन कमिश्नर होगा उसका ऑफिस या टर्म कितने टाइम का होगा, वो पाँच साल के लिए रहेगा, पाँच साल तक उनका टेन ईयर रहेगा, और पाँच साल के बाद फिर वो चेंज हो जाएगा। अगर वो कोई सिविल सर्विस है, पहले ऊपर वाले में सिविल सर्विस है, तो उसको उस चीज़ का जो सिविल सर्विस है जिस दिन वो appoint as an election commissioner हो जाएगा उस दिन उसका वो सब बंद हो जाएगा, जो भी उसको पेंशन उसको एज एन रिटायर माना जाएगा वहाँ से उस पोस्ट से। तो टर्म एंड ऑफिस की बात करें तो ये पाँच साल के लिए हो, होगा किसका, इलेक्शन कमिश्नर का, और ये तब तक होगा जब तक वो सिक्सटी फाइव ईयर, अगर वो पाँच पाँच साल उसका टेन ईयर होने से पहले अगर वो सिक्सटी फाइव ईयर उसका हो जाता है तब भी उसको रिटायर माना जाएगा। अगर वो सिक्सटी फाइव ईयर का पाँच साल चार साल की ही इसके टेन ईयर में वो सिक्सटी फाइव का एज का हो जाता है तो भी उसका ऑफिस उस उसी टाइम पे उसका टेन ईयर ख़त्म हो जाता है वहाँ पर। इसके बाद आता है thirty six B. Thirty six B की बात करें तो ये रिमूवल की बात करता है, जो स्टेट इलेक्शन कमिश्नर है उसको कैसे रिमूव किया जाए, रिमूव कर सकते हैं। तो <clears throat> इसको सिर्फ गवर्नर की ऑर्डर के ही बेस पे रिमूव कर सकता है। अगर उसका कुछ ग्राउंड हो जैसे कि मिसबिहेवियर या इनकैपेसिटी हो या ऐसा मतलब मिसबिहेवियर या इनकैपेसिटी हो, उस ग्राउंड के बिना पे उसको रिमूव कर सकता है, मगर कौन, सिर्फ गवर्नर के ऑर्डर पे।
गवर्नर के ऑर्डर पे ही रिमूव कर सकता है। और वो भी पहले गवर्नर ऐसे ही नहीं निकालेगा, उसको पहले वो इंक्वायरी करेगा, देखेगा कि मतलब कितनी हद तक सही है, क्या है, सब कुछ देखेगा और उस को कौन जज करेगा, रिटायर्ड जज ऑफ हाई कोर्ट उसको जज करेगा। फिर उसके बाद अगर ये पाया गया कि वो मिसबिहेव कर या इनकेपेबल है तो गवर्नर के द्वारा ऑर्डर निकाल सकता है, उसको रिमूव कर सकते हैं। इसके बाद आता है थर्टी सिक्स डी। तो थर्टी सिक्स डी की बात करें, सेक्शन थर्टी सिक्स डी की, तो ये पावर ऑफ जो इलेक्शन कमिश्नर है, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर, उसके बारे में का, बताता है। ये पावर ये कैसे एक्ट कर, करेगा, एक सिविल कोर्ट के द्वारा एक्ट करेगा। कौन? जो स्टेट इलेक्शन कमिश्नर है, ये एक सिविल कोर्ट, सिविल कोर्ट जिस तरह एक्ट करता है, जिस तरह उनके काम होते हैं, उसी तरह इसके भी पावर होगी किसके, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर के। इसके बाद आता है thirty eight, section thirty eight, thirty eight की बात करें तो ये इलेक्टोरल रोल की बात करता है। फॉर एवरी हल्का panchayat there shall be electoral, वहाँ हर किसी हल्का पंचायत जिसका हमने पहले वाले वीडियो में जिक्र किया था, उसकी बात करते हैं कि उसमें क्या होना चाहिए। Thirty thirty eight, section thirty eight किस बारे में बात करता है, थर्टी एट हल्का पंचायत के बारे में कहता है कि हर किसी हल्का पंचायत में क्या होना चाहिए, एक इलेक्ट्रो रोल होना चाहिए, इलेक्ट्रो रोल होना चाहिए, जिसको प्रिपेयर करेगा कौन, election authorities according with provision, जो भी प्रोविजन दिया गया है उसके हिसाब से फिर इलेक्शन अथॉरिटी क्या करेगा, हर, हर किसी हल्का पंचायत में एक इलेक्टोरल रोल वो बनाएगा। <clears throat> तो इसके बाद आता है सेक्शन थर्टी नाइन, थर्टी नाइन की बात करें तो इसमें disqualification the person from electoral, किस, किस तरह वो पर्सन, अब पहले तो हमने थर्टी एट में किस बारे में आ, कहा था कि इलेक्टोरल होना चाहिए किसमें, हल्का पंचायत में, वो कौन बनाएगा, फिर वो इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन अथॉरिटीज़ बनाएगा ला के हिसाब से, जिस तरह के प्रोसीजर है उनके साथ। अब डिस्क्वालिफिकेशन वही इलेक्टोरल जो भी है, पर्सन फ्रॉम इलेक्टोरल, जो भी इलेक्टोरल है उसमें से अगर किसी पर्सन को डिस्क्वालीफाइड किया जाए तो वो किस बिना पे किया जाए, कैसे वो डिस्क्वालीफाइड हो सकता है। तो कुछ बेस है, जैसे कि अगर वो परमानेंट रेजिडेंट नहीं हो उस स्टेट का तो वो क्वालिफाई नहीं हो सकता है इलेक्टोरल में, <clears throat> वो पर्सन डिस्क्वालीफाई माना जाएगा। <clears throat> अगर वो अनसाउंड डिक्लेयर किया जाए उसको कोर्ट के द्वारा तब भी वो डिस्क्वालीफाइड हो जाएगा। और अगर वो <clears throat> नाबालिग हो, अगर अठारह साल से नीचे का हो तो भी वो डिस्क्वालीफाइड <clears throat> माना जाएगा। किसके, ये किसमें कहा गया है, सेक्शन थर्टी नाइन में कहा गया है। इसके बाद आता है हमारा सेक्शन फोर्टी वन, फोर्टी वन की बात करें तो ये इलेक्शन ऑफ चेयरमैन, जो भी चेयरमैन ऑफ बीडीसी, बीडीसी का जो भी चेयरमैन है <clears throat> उसके इलेक्शन की बात करता है। वो कैसे होगा फिर, वो उस तरह होगा इलेक्शन जैसे पंच या सरपंच का होता है, उसी तरह का भी जो चेयरमैन और बीडीसी है उसका भी इलेक्शन होगा, जैसे भी ला है उस तरह, जो इस इलेक्शन ऑफ पंच या सरपंच का हमने पहले वाले वीडियो में जिक्र किया गया है। <clears throat> तो इसके बाद आता है सेक्शन 42, 42 किसके बारे में <clears throat> बात करता है, होल्डिंग ऑफ इलेक्शन, इलेक्शन को कैसे होल्ड किया जाए, कितने टाइम पे होल्ड किया जाए, इस बारे में बात करता है कौन, सेक्शन 42। 42 में क्या, हल्का पंचायत शैल बी हेल्ड, जो भी इलेक्शन होगा हल्का पंचायत का वो एक महीना पहले ही होना चाहिए। जो हल्का पंचायत उसके एक्सपीरियंस, जो भी अगर एक्सपायरी डेट से एक महीना पहले ही जो इलेक्शन है वो होना चाहिए, या नहीं तो अगर वो एक्सपायर हो गया तो विद इन सिक्स मंथ में होना चाहिए उसका इलेक्शन किसका? हल्का पंचायत का। <clears throat> तो ये था हमारा 42 42 में जो सेक्शन 42 है, इसमें और भी एक चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ कहा गया है कि जो चेयरमैन और बीडीसी होगा <clears throat> चेयरमैन का, अब पहले वाले तो हमने हल्का पंचायत की बात किया था, अब ये बीडीसी का चेयरमैन और बीडीसी शैल बी हेल्ड उसका जो इलेक्शन होगा वो हेल्ड होना चाहिए एक महीना पहले ही <clears throat> एक्सपायरी ऑफ द टर्म जो भी है, उसकी टर्म टेन्योर है, उसकी एक्सपायरी से पहले ही उसका इलेक्शन होना चाहिए। तो इसके बाद आता है forty two section forty two B में बात करता है सिक्योरिटी फ़ी या डिपॉजिट की बात करता है कि ये जो भी सिक्योरिटी फ़ी होगा वो कैसे डिपॉजिट मतलब सिक्योरिटी फ़ीस जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि जब हम अगर इलेक्शन के लिए निकलते हैं किसी जगह पे तो हम क्या करते हैं कुछ अमाउंट उसमें डिपॉजिट करते हैं एज एन सिक्योरिटी फ़ी के तौर पे। अगर आप लोगों को कुछ, अगर वो उन टर्म्स के हिसाब से अगर इतने परसेंट कुछ परसेंट आपको वोट आना ज़रूरी होता है, अगर आपको वो अदरवाइज़ वो सिक्योरिटी जो फ़ी आपने वहाँ पे दिया गया है वो आपको वापस नहीं मिलता। तो इसमें क्या कहा गया है फोर्टी टू बी में उसी बात में क्या गया कहा गया है कि आपको one six of the total valid vote मिलना चाहिए, अदरवाइज़ you are जो भी आपने सिक्योरिटी फ़ी दिया डिपॉजिट किया वो आपको वापस नहीं मिलेगा। फिर इसके बाद आता है हमारा forty four, section forty four की बात करें तो ये जुडी जो jurisdiction of civil court in election matter barrier की बात करता है। जैसे कि जो भी सिविल कोर्ट होगा उसको इलेक्शन मैटर में अगर कोई डिसीजन ले, जो भी अपॉइंट अथॉरिटी है इलेक्शन इलेक्शन के लिए, उसके अगेंस्ट कोई भी एक्शन वो नहीं ले सकते, किसी भी कोई भी सिविल कोर्ट उसके अगेंस्ट कोई डिसीजन नहीं ले सकते, उस अपॉइंटेड ऑफिसर कोई भी होगा। तो ये किसमें कहा गया है, फोर्टी फोर, सेक्शन फोर्टी फोर में क्या कहा गया है। ये था हमारा चैप्टर नंबर टेन था, होल्डिंग ऑफ इलेक्शंस थे ना। तो इसके बाद आता है हमारा chapter number eleven. Chapter number eleven की बात एलेवन की बात करें तो इसमें क्या है, district planning and development board की बात किया है, district planning and development board की बात किया है। इसके फोर्टी इसमें आता है forty five, section forty five की फोर्टी फाइव आता है। इसमें फोर्टी फाइव में क्या कहा गया था कि <clears throat> हर किसी डिस्ट्रिक्ट को क्या होना चाहिए, एक district planning and development board होना चाहिए, मतलब गवर्नमेंट द्वारा बनाया जाना जाए जाएगा या आ, जाना चाहिए। तो <clears throat> इसमें दूसरी बात कहा गई कि जो भी डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग या एंड डेवलपमेंट बोर्ड होगा उसमें कौन कौन होगा, उसमें एक तो चेयरमैन होगा, दूसरे चेयरमैन और बीडीसी होगा जो ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल का जो चेयरमैन अपॉइंट किया था वो होगा। दूसरा तो वो जो member of parliament of member of parliament उस एरिया का मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होगा। तीसरा होगा मेंबर ऑफ स्टेट लेजिस्लेटिव या एमएलए हम जिसको कहते हैं वो होगा उसमें, किसमें, district planning and development board में। और होगा चेयरमैन ऑफ टाउन एरिया होगा कमेटी एट द डिस्ट्रिक्ट, जो भी चेयरमैन होगा टाउन एरिया कमेटी का डिस्ट्रिक्ट का वो होगा। और प्रेसिडेंट ऑफ म्यूनसिपल कमेटी अगर कोई है तो वो भी होगा उसमें, किसमें, district planning and development board में।
इसके बाद इसी में ही कहा गया है सब सेक्शन थ्री में कि चेयरमैन बाय वो जो इस जो डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग डेवलपमेंट बोर्ड है, इसका चेयरमैन कौन चुना जाएगा? वो उस, उन्हीं में से किसी को चुना जाएगा, कौन district district planning and development board का चेयरमैन चुना जाएगा। रिजर्वेशन की बात करें तो जैसे पंचायत हल्का पंचायत में दिया गया है, उस तरह का रिजर्वेशन है वन थर्ड वगैरह एस टी को पॉपुलेशन के हिसाब से। तो इसका पहले मैंने ज़िक्र किया है पहले वाले वीडियो में। तो <clears throat> इसमें फोर्टी फाइव सब सेक्शन फोर में क्या किस बारे में बताया गया है? वाइस चेयरमैन जो होगा वो भी उन्हीं में से होगा, मगर वो ज़रूरी तौर पर गवर्नमेंट सर्वेंट नहीं होना चाहिए। गवर्नमेंट सर्वेंट होगा तो वो डिसक्वालीफाई हो जाएगा वाइस चेयरमैन के लिए। तो इसके बाद आता है जो डीसी है डिप्टी कमिश्नर, वो कौन होगा? Chief executive of planning development district planning and development board का uh, कौन होगा? चीफ एग्जीक्यूटिव वो मतलब हेड होगा सबसे। तो उसी के ही अप्रूवल पे ये इनके जो भी प्रोसीजर है वो चलेंगे। <clears throat> डिस्ट्रिक्ट लेवल हेड कोई भी फ़ंक्शन होगा तो वो इसी के अंडर ही चलेंगे, किसकी? डीसी के। <clears throat> तो इसके बाद आता है chapter number twelve. Chapter number twelve की बात करें तो इसमें पावर फ़ंक्शन एंड फाइनेंस के बारे में बताया गया है किसका? District planning and development board का। तो इसमें आता है सेक्शन 46 46 की अगर हम बात करें तो <clears throat> फ़ंक्शन और उसके जो पावर है उसके बारे में बताया गया है district planning and development board के। तो पहला, पहली बात इसमें कहा गया है कि जो भी <clears throat> to consider and guide the formulation of develop इसका जो पावर है या फ़ंक्शन हम कह सकते हैं वो क्या होगा कि uh, इसको देखना है किस चीज़ को कंसिडर करना है uh, जो भी गाइडेंस या फॉर्मुलेशन ऑफ़ डेवलपमेंट जो भी प्रोग्राम्स है उन चीज़ को कंसिडर करना है उनको गाइड करना है वो भी किस तरह प्रायोरिटी बेस पे जो भी पहले ज़रूरत है उनको पहले प्रायोरिटी देके उस चीज़ के ऊपर बेस करके इनको क्या करना है गाइड करना है फॉर्मुलेशन ऑफ़ जो भी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स है उन चीज़ का ये इनका फ़ंक्शन है इनका district planning and development board का। <clears throat> और speed up development and economic upliftment of the district ये स्पीड अप डेवलपमेंट की बात करें या इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट की बात करें, ये इनका पावर है फ़ंक्शन है कि इस चीज़ को, इस चीज़ के ऊपर इनका ध्यान ज़्यादा से ज़्यादा इनको इम्पोर्टेंट इनके इस चीज़ को ऊपर लाने का इनका ये फ़ंक्शन है। तो <clears throat> और इनका दूसरा इसका पावर या फ़ंक्शन कह सकते हैं तो ये है कि ये हर टाइम टू टाइम क्या करेगा कि जो भी इनका प्रोग्राम्स है इन सबको क्या करेंगे टाइम टू टाइम रिव्यू करते देखें जाएँगे दे, मतलब देखते रहेंगे किस तरह प्रोग्रेस हो रहा है या नहीं हो रहा है <clears throat> या क्या हो रहा है। तो इसके बाद इसी में ही कहा गया है कि जो प्लान्स होगा उनको कंपेल करना इनका काम है, कंसोलिडेट करे करना भी इनका काम है और इंटीग्रेट इनटू डिस्ट्रिक्ट जो प्लान होगा उसमें इंटीग्रेट करना इनका काम है और इस चीज़ को फॉरवर्ड भी करना इनके इनके पास पावर है और इनका काम भी है कि किसको फॉरवर्ड करना, state finance and planning development को इन इस चीज़ को कंपेल करके कंसिडरेट करके फिर देख के डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग में इन इस चीज़ को पुट इन करके फिर इसके बाद इसको फॉरवर्ड करना state finance and planning development department में इन चीज़ का इन जो भी है इनका काम है।
तो इसके बाद इसी में ही कहा गया है कि फॉर्मुलेशन और फाइनल फाइनलाइज द जो भी प्लान है उन चीज़ को फॉर्मुलेट करके फिर फाइनलाइज करके जो भी या आप कह सकते हैं non planning budget for the district जो भी नॉन प्लानिंग बजट है इन चीज़ को भी फॉर्मुलेट करके या फाइनलाइज करके ये इनका करना इनका काम है। और इसके बाद और एक चीज़ कहा गया है जो भी पॉलिसी पॉलिसी होगा उनके जो guidelines for B D Cs and हल्का पंचायत पॉलिसी गाइडलाइंस देना किस चीज़ को बीडीसी को और हल्का पंचायत को, ये भी इनका काम है। और और एक इम्पोर्टेंट काम है इनका कि जो भी approve the budget of BDC जो बीडीसी का बजट होगा वो अप्रूव करना, उस चीज़ को सुपरवाइज करना और कोऑर्डिनेट उनके वर्क के साथ, उनके काम के साथ कोऑर्डिनेट करना, ये सब इनका पावर्स और फ़ंक्शन में आता है। यह आता है हमारा फोर्टी सिक्स में सेक्शन फोर्टी सिक्स में आता है हमारा चैप्टर नंबर ट्वेल्व में आता है। इसके बाद आता है हमारा फोर्टी सेवन हमारा forty seven forty seven section forty seven की बात करें तो ये फाइनेंस के साथ डील करता है। किसकी फाइनेंस के साथ? District planning and development board के फाइनेंस के साथ जो भी उनके फंड्स वंड्स वगैरह हैं उनके साथ डील करता है। तो जो भी फंड आता है पंचायत में, आप बीडीसी या हल्का पंचायत या किस जो भी रिलेटेड है पंचायत में, वो सब किसके अंडर होकर फ्लो होता है? जो भी district planning and development board है उसके अंदर होके उसके थ्रू गुजरता है। तो उसी में ही दूसरा बात 47 सेक्शन 47 में क्या कहा गया है कि जो भी ब्लॉक ये डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग या डेवलपमेंट बोर्ड होगा उसको क्या करना है कि एक कमेटी बनाना है। अगर कोई स्पेशल जॉब होगा उस चीज़ को हैंडल करने के लिए एक कमेटी बनाना है। तो ये किसका जॉब है? ये district planning and development board का ये एक मेन फ़ंक्शन है या फाइनेंशियल जॉब है फाइनेंस के रिलेटेड। तो ये था हमारा चैप्टर नंबर ट्वेल्व। अब चैप्टर नंबर थर्टीन की बात करें तो इसमें चैप्टर नंबर थर्टीन की बात करें तो इसमें किसके बारे में कहा गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ़ पंचायती अदालत की बात किया, एक पंचायती अदालत होना चाहिए बोल के इसमें चैप्टर नंबर थर्टीन में बताया गया है कि कि एक पंचायती अदालत बनना चाहिए। तो इसमें सेक्शन फोर्टी एट आता है। फोर्टी एट में क्या कहा है कि जो भी कंपोजिशन होगा पंचायती अदालत में, पंचायती अदालत में जो भी चीज़ें होगा उस चीज़ के बारे में कहा गया है कि जैसे कि इसमें कहा गया कि <clears throat> हर किसी हल्के को, हल्के में क्या होना चाहिए, एक पंचायती अदालत होना चाहिए। <clears throat> और उस उसमें क्या होगा कि पाँच मेंबर्स होंगे, वो नॉमिनेटेड होंगे बाय प्रिस्क्राइब अथॉरिटीज़, जो भी अथॉरिटीज़ है वो उसके, उनके द्वारा नॉमिनेट किया जाएगा पाँच मेंबर्स को। Out of the panel prepared and recommended by the halqa panchayat out of its electoral, उनके जो भी इलेक्टोरल है वहाँ से उनको चुना जाएगा ये पाँच मेंबर को पंचायती अदालत के लिए। तो उनके लिए कुछ ये है कि क्वालिफिकेशंस है, जैसे कि वो इलिटरेट नहीं होना चाहिए, वो लिटरेट होना चाहिए, पढ़ा लिखा होना चाहिए और उसका एज कम से कम तीस साल तो हुआ होना चाहिए और इसके बाद या वो सरपंच या नायब सरपंच या पंच नहीं होना चाहिए, इन तीनों में से कोई भी नहीं होना चाहिए। और वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट नहीं होना चाहिए किसी भी लोकल बॉडी में या किसी में, उसमें ये एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए। और इसी ही जो सेक्शन 48 में और एक चीज़ कहा गया है कि इनका टेन्योर कितना होगा, पाँच साल के लिए होगा इनका भी टेन्योर, पाँच साल के बाद फिर ये चेंज हो जाएंगे। तो इसके बाद आता है सेक्शन फिफ्टी फिफ्टी की बात करें तो इसमें चेयरमैन वर इलेक्टेड अमंग और जो आप जो पंचायत अदालत है उसका चेयरमैन किसको चुना जाएगा, किसको चुना जाएगा, तो उसका चेयरमैन कौन होगा, चेयरमैन होगा उन्हीं पाँच में से किसी को चुना जाएगा। अगर वो लोग अगर नहीं चुन पाते हैं तीस दिन विद इन तीस विद इन थर्टी डेज़ में, थर्टी डेज़ के अंदर अंदर अगर वो चेयरमैन उन्हीं में से नहीं चुन पाते हैं तो कोई भी जो भी प्रिस्क्राइब अथॉरिटी होगा वो क्या करेगा, अपॉइंट करेगा किसी को भी उनमें से। <clears throat> इसके बाद आता है फिफ्टी वन, सेक्शन फिफ्टी वन की बात करें तो ये सेक्रेटरी ऑफ पंचायत अदालत कौन होगा, इस बारे में बताया गया है फिफ्टी वन में सेक्शन में। इसमें सेक्रेटरी वही होगा जैसे कि हल्का पंचायत की बात करते हैं, हल्का पंचायत में जो भी सेक्रेटरी होगा वो वही इसी पंचायती अदालत का सेक्रेटरी होगा। <clears throat> और वो क्या करेगा, जो भी प्रोसीडिंग है, जो भी केस है, उन सब का रिकॉर्ड मतलब मेंटेन करेगा और एक्ट ये जुडिशल क्लर्क की तरह एक्ट करेगा। कौन, सेक्रेटरी ऑफ पंचायती अदालत <clears throat> जो भी होगा। तो ये था हमारा 51। अब आता है हमारा, अगर हम सेक्शन, अब हम सेक्शन 52 52 की अगर बात करें तो ये किस बारे में बात करता है कि जो चेयरमैन होगा या मेंबर होगा जो भी पंचायती अदालत का, उसको कैसे रिमूव कर सकते हैं। उसको आ, कोई भी अथॉरिटी वहाँ पे जो एम्पावर किया अथॉरिटी होगा, ऑफिसर होगा, वो इसको रिमूव कर सकता है, मगर उसको रिमूव करने से पहले प्रूफ करना है कि आ, किस बिना पे कर रहे हैं और आ, किस वजह से कर रहे हैं। तो अगर वो प्रूफ हो जाए तो वो जो भी ऑफिसर है वो उसको रिमूव कर सकता है आसानी से। इसके बाद फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री की बात करें तो इसमें जो भी पेंडिंग केसेस है वो ट्रांसफ़र हो सकते हैं, ट्रांसफ़र किए जाएंगे। तो उस चीज़ के बारे में कहा गया है कि जैसे कि जब पहले J and K village panchayat act 1958 था तो उसके जो भी केस उस वक्त केस थे अगर वो सॉल्व नहीं हुए थे तो जब बाद में PANCHAYATI RAJ ACT 1989 आए तो उस वक्त जो भी केस इसके तहत थे वो ट्रांसफ़र होके वो जब बाद में पंचायती अदालत बना वो फिर उस चीज़ को आगे प्रोसीड कर रहे करेंगे। इस ट्रांसफ़र ऑफ केस हो सकता है, इस चीज़ के बारे में जो भी पेंडिंग केस है उसको ट्रांसफ़र ऑफ ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इस बारे में बात किया गया है। तो इसके बाद आता है हमारा सेक्शन 54, 54 की बात करें तो इसमें हेयरिंग बाय द जो मेंबर्स ऑफ पंचायत अदालत होगा वो किस मतलब जो भी सुनवाई होगा वो कौन सी सुनवाई कर सकते हैं। तो अगर पर्सनल इंटरेस्ट होगा तो वो जो भी मेंबर है अगर उनका कोई पर्सनल इंटरेस्ट होगा तो उसको नहीं सुन सकते हैं।
उस केस को वो नहीं सुन सकते हैं। तो इसके बाद आता है हमारा सेक्शन 55 55 की बात करें तो इसमें chairman and members to the public servant जो भी चेयरमैन या मेंबर होगा वो act as an public servant की तरह काम करेंगे फिर, फिर वो। वर्क लाइक पब्लिक सर्वेंट जैसे पब्लिक सर्वेंट काम करता है उसी तरह आ, ये जो भी चेयर चेयरमैन या मेंबर होगा वो उस तरह का काम करेगा। इसमें ये किसमें दिए गए हैं? सेक्शन 55 में। अब 56 56 की बात करें तो ये क्रिमिनल जो जुरिडिक्शन होगा जो भी उसका एरिया होगा उस बारे में बताया जा रहा है कि वो कौन कौन किस किस एरिया तक मतलब वो ये कर सकते हैं। उसका जुरिडिक्शन जो भी जुरिडिक्शन एरिया है उस बारे में बताया गया है कि 56 सेक्शन 56 में। तो इसमें पहले क्या बताया गया कि अगर कोई भी प्रीवियसली कन्विक्टेड हो एक ही इसके लिए अगर उसको पनिशमेंट मिल गया हो under RPC Ranbir penal code के तहत आ, कहा गया है कि अगर कोई भी प्रीवियसली कन्विक्टेड हो और उसको वो सज़ा भी मिल चुका हो उसको तो उसका केस यहाँ पे वो लोग नहीं कर सकते। इनके जुरिडिक्शन जो भी एरिया ऑफ़ जुरिडिक्शन है उससे बाहर है इसका। ये किसमें कहा गया है? ये कहा गया है सेक्शन 56 में। तो इसके बाद आता है दूसरी चीज़ कि जो प्रीवियसली अगर किसी को sentence for any offence to life prison अगर किसी को पहले लाइफ प्रिजन दिया गया है, पहले कि नहीं, किसी को भी लाइफ प्रिजन दिया गया है, उसकी सुनवाई ये लोग नहीं कर सकते हैं। <clears throat> पहले ही किसी को सुनवाई को, किसी को पहले ही लाइफ प्रिजन दिया गया तो उसकी सुनवाई नहीं कर सकते हैं। प्रीवियसली अगर किसी को पहले ही सेंटेंस बाय एनी पंचायत अदालत, अगर उसको उसको किसी भी पंचायत अदालत के द्वारा अगर पहले अगर उसको, उसका केस है हो कि अगर उसको सज़ा भी या कुछ भी हुआ हो तो उसको भी वो नहीं सुन सकते। <clears throat> तो इसके बाद आता है कि अगर वो हैबिचुअल जो रजिस्टर्ड हैबिचुअल क्रिमिनल होगा मतलब उसके मतलब रोज़ाना का ये होगा, उसका हैबिचुअल क्रिमिनल होगा तो उसकी केस को भी ये जो पंचायती अदालत है, ये नहीं सुन सकता। ये किसमें कहा गया है? सेक्शन 56 में कहा गया है। इसके बाद आता है 57 57 की बात करें तो ये <clears throat> किस बारे में कर, बात करता है? जो भी केस होगा उसकी जो भी जुरिडिक्शन होगा, उसी के अंदर जो भी केस होगा, वो उसी को ही सुन सकता है। पंचायत अदालत उसी को ही सुन सकता है, ये फिफ्टी सेवन में कहा गया है। दूसरे जगह के जो भी अगर दूसरे जगह का पंचायत अदालत होगा तो वो उस केस को नहीं सुन सकता है। इसके बाद आता है हमारा <clears throat> fifty section fifty eight fifty eight की बात करें तो ये पेनल्टी की बात कर, करता है और और वो भी अगर केस सुन के अगर किसी को पेनल्टी दे तो कितना देगा? ज़्यादा से ज़्यादा वन थाउज़ेंड देगा और वन थाउज़ेंड से ज़्यादा नहीं दे सकते, ये फिफ्टी एट में कहा गया है। इसके बाद fifty nine fifty nine section fifty nine की बात करें तो ये कंपनसेशन टू जो भी कंप्लेंट करता है उसको कंपनसेशन की बात करता है। वो कंपनसेशन अगर फ़ाइन में से पूरा दे या आधा दे, ये इनकी मर्ज़ी है जितना भी दे। तो <clears throat> इसके ये किसमें कहा गया? फिफ्टी नाइन में। फिर सिक्सटी सेक्शन सिक्सटी में किसकी बात करता है? कंपनसेशन टू एक्यूज़ जो भी एक्यूज़ पाया जाए उसको आ, उसके कंपनसेशन तो उस आ, को कितना अगर एक्यूज़ पाया जाए, उसका जो भी उसने अगर कंप्लेन किया वो गलत है तो उसको भी टू हंड्रेड तक फ़ाइन लग सकता है। उनको उसको ऊपर फ़ाइन दे सक, लगा सकते हैं टू हंड्रेड तक, उससे ऊपर नहीं लगा सकते। ये सेक्शन सिक्सटी में कहा गया। सेक्शन सिक्सटी वन में क्या कहा गया है? यूथफुल अगर ऑफेंडर हो, अगर कोई नाबालिग हो तो उसकी जो केस है वो पंचायत अदालत डिसमिस भी कर सकते हैं, खारिज कर सकते हैं। ये किसमें कहें? सिक्सटी वन में। तो ये जो सेक्शन सेक्शन बोल रहा हूँ मैं बार बार तो ये सब आपको इतना ज़रूरी नहीं है, मगर कुछ ये आप इस तरह भी याद रख सकते हैं, जैसे कि आपको पंचायत ये क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि क्वेश्चन की बिलो जो एटी हो एटीन अगर कोई हो तो उसका केस क्या पंचायती अदालत सुन सकता है? तो इसका आंसर होगा नो, क्योंकि वो नहीं सुन तो सकता है मगर उसको डिसमिस कर सकता है। क्या डिसमिस कर सकते हैं? तो इसका आंसर है कि वो उस चीज़ को डिसमिस कर सकता है, खारिज कर सकता है, उनके पास पावर है। तो इसके बाद 62 इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। 62 अगर सेक्शन 62 की बात करें तो रिकवरी ऑफ फाइन, <clears throat> जैसे कि रिकवरी ऑफ फाइन यहाँ पे सेक्शन 62 की बात किया है तो क्वेश्चन ऐसे ऐसे आ सकता है, ज़्यादातर सेक्शन 62 के ये ज़्यादा फोकस नहीं देके कि रिकवरी जो फ़ाइन है वो अगर रिकवर नहीं कर पाए तो क्या कर क्या कर सकते हैं। ऑप्शन में बहुत चीज़ें दिया गया होगा तो आप लोगों को वहाँ पे देखना है कि आ, कौन सा ऑप्शन सही है तो उसको ठीक मानना है। जैसे कि यहाँ पे प्लानिंग जो डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग ऑफिसर है उसको फॉरवर्ड कर, करेंगे। अगर पंचायती अदालत अगर कोई फ़ाइन दे किसी के ऊपर, अगर वो पे नहीं कर पाए तो लेटर फिर वो केस किसको फॉरवर्ड कर देता है, वो डिस्ट्रिक्ट पंचायत ऑफिसर को फॉरवर्ड कर देता है। इसके बाद सिक्सटी टू, सेक्शन सिक्सटी टू की बात करें तो यहाँ पे दो बार जो केस की सुनवाई नहीं हो सकते हैं। अगर एक बार उस सेम केस के लिए सेम पर्सन को अगर एक बार वहाँ उसकी सुनवाई हुआ तो उस वक्त डिस्चार्ज किया तो ख़त्म हुआ तो उसकी सुनवाई उसके बाद दोबारा उसी केस के लिए उसी पर उसी आदमी को दोबारा उसको ये नहीं कर सकते हैं, उसके ऊपर दोबारा अदालत नहीं बैठ सकते हैं। सिक्सटी ये किस में दिया गया है? सिक्सटी थ्री में, सेक्शन सिक्सटी थ्री में। इसके बाद आता है हमारा सिक्सटी फोर। सिक्सटी फोर अगर सिक्सटी फोर की बात करते हैं करें तो लोकल इंक्वायरी एंड रिपोर्ट्स की बात करते हैं कि जो भी अगर केस होगा, अगर कोई केस अगर बाद में चला गया होगा किसी के मतलब पं, पंचायत अदालत ने रेफ़र करके मजिस्ट्रेट के पास, वो मजिस्ट्रेट दोबारा लोकल इंक्वायरी के लिए कह सकते हैं, वो मतलब दोबारा लोकल एंट्री के लिए उसको कह सकते हैं कि ये इस चीज़ के ऊपर दोबारा आप सुनवाई करें उस केस के ऊपर। तो ये किस में कहा गया है? सिक्सटी फोर में, सेक्शन सिक्सटी फोर में कहा गया है। इसके बाद आता है सिक्सटी फाइव। सिक्सटी फाइव की बात करें तो थोड़ा हम जल्दी जल्दी बोल रहे हैं ताकि वीडियो थोड़ा कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा लंबा ना हो, इसी ही इसमें वीडियो में हम पूरे कंप्लीट कर देंगे होप। Sixty five, section sixty five की बात करें तो इसमें क्या कहा गया है कि power to dismiss the case if proof wrong. अगर ये केस अगर गलत साबित हो जाए तो उसके उनके पास पावर है पंचायत की, वो डिसमिस कर सकते हैं उस केस को।
इसके बाद आता है sixty seven section sixty one seven की बात करें तो जो भी केस पंचायत पंचायती अदालत लेंगे उसमें क्या होगा कि उसमें जो भी केस होगा अगर उसका थ्री थाउजेंड से भी अगर ज़्यादा हो जाए तो वो उस केस को नहीं ले सकते। थ्री थाउजेंड रुपीज़ से अगर कम का केस होगा तो वो कोई सा भी केस होगा वो ले सकते हैं, उस चीज़ के ऊपर वो आ, ये कर सकते हैं, अदालत बिठा सकते हैं। तो इसके बाद आता है कि इसमें इसी में sixty seven section sixty seven में कहा गया कि अगर कोई माइनर पर्सन हो या पर्सन ऑफ अन जो भी अनसाउंड माइंड हो उसके अगेंस्ट अदालत नहीं बिठा सकते, उनके उसके ऊपर ये अदालत मतलब क्या कह सकते हैं, अदालत नहीं बिठा सकते। तो ये है कि किसी भी चेयरमैन या कोई भी मेंबर ऑफ पंचायती अदालत हो उसके ऊपर भी अदालत नहीं बिठा सकते हैं। और जो पंचायती अदालत है वो उसके ऊपर अपना ये नहीं कर सकते हैं, सुनवाई नहीं कर सकते हैं। तो ये इसमें और एक बात है कि जो सरपंच या और कोई पंच हो, हल्के का हल्का हल्के का कोई भी पंच हो तो उसके ऊपर भी ये सुनवाई नहीं कर सकते हैं। और ना कि गवर्नमेंट जो एम्प्लॉय है या गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ या गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उसके ख़िलाफ़ भी ये सुनवाई नहीं कर सकते। ये किस में क्या है, सेक्शन 67 में कहा गया है पंचायती अदालत किस किस की ऊपर सुनवाई कर सकते हैं। तो इसके बाद आता है हमारा सेक्शन सेवेंटी वन एग्जीक्यूशन की बात करता है कि किस तरह एग्जीक्यूट है। Execution in a prescribe manner, जो भी मैनर दिया गया है प्रिस्क्राइब जो भी गवर्नमेंट की तरफ से दिया है उसके हिसाब से एग्जीक्यूट किया जा सकता है। If find difficult, अगर वो एग्जीक्यूट करना उस चीज़ को प्रोसीडिंग को आगे फॉरवर्ड करना अगर उनको मुश्किल हो जाए तो वो किसको फॉरवर्ड कर सकते हैं, फिर उस चीज़ को पंच डिस्ट्रिक्ट पंचायत ऑफिसर को वो चीज़ फॉरवर्ड कर सकता है अगर उनको एग्जीक्यूट करने में कोई डिफ़िकल्टी हो तो। तो इसके बाद आता है section section seventy five seventy five की बात करें तो ये किस बारे में बात करता है कि दोबारा अगर एक बार पंचायत अदालत एक बार जजमेंट दे तो उसके बाद अपना वो जजमेंट दोबारा से वो नहीं दे सकते, दोबारा से उस चीज़ को चेंज नहीं कर सकते। ये किस में कहा गया है सेवेंटी फाइव में। सेक्शन सेक्शन सेवेंटी सिक्स में किस बारे में कहा गया कि जो भी पेंडिंग ये हो गए केस होंगे वो ट्रांसफ़र होंगे पंचायती अदालत का, जो नया ऑफिस हो, नया पंचायती अदालत बनेगा उनकी टेन ईयर के बाद जो फाइव ईयर कंप्लीट हो जाए, अगर उनका टेन ईयर कंप्लीट हो जाए, अगर उसके ऊपर सुनवाई नहीं हो जाए, पेंडिंग रह जाए कोई केस, तो उसको वो जो आगे नया बन बनेगा जो पंचायती अदालत पाँच साल के बाद वो उसके ऊपर सुनवाई कर सकता है, फिर उसको केस जो ट्रांसफ़र हो सकता है उसके लिए। इसमें सेवेंटी सिक्स में कहा गया ये सेक्शन। सेक्शन सेवेंटी सेवन में क्या कहा है कि <clears throat> कंटेम्प्ट ऑफ पंचायती अदालत की बात कहा गया। कंटेम्प्ट क्या होगी कि will be fine not ये टू हंड्रेड से ज़्यादा का फ़ाइन नहीं दे लगा सकते किसी के ऊपर। ये किस में दिया गया है, अगर कोई कंटेम्प्ट करे, कोई अगर बेइज्जती करे किसी पंचायती अदालत का तो बुरा वाले कहे तो वो फ़ाइन लगा सकते हैं, मगर टू हंड्रेड से ऊपर नहीं लगा सकते। ये सेक्शन सेवेंटी सेवन में कहा गया है।
इसके बाद आता है seventy eight section no authority to arrest any person किसी पर्सन को अरेस्ट करने का अथॉरिटी नहीं है, सिर्फ़ टू हंड्रेड तक फाइन लगा सकते हैं, मगर किसी को अरेस्ट करने की इनके पास अथॉरिटी नहीं है। सेवेंटी एट में कहा गया है, ये सेक्शन सेवेंटी एट में कहा गया है कि पंचायती अदालत वो किसी को अरेस्ट कर उसके पास किसी को अरेस्ट करने की अथॉरिटी नहीं है। इसके बाद आता है seventy nine section seventy nine की हम बात करें तो इसमें <clears throat> रिम्यूनरेशन की बात किया है कि पंचायती अदालत का रिम्यूनरेशन क्या होगा तो वो प्रिस्क्राइब जो भी गवर्नमेंट के द्वारा प्रिस्क्राइब रूल गवर्नमेंट रूल के हिसाब से वो उनको मिलेगा फिर उनको, <clears throat> जो भी पेमेंट या कुछ भी हो। तो इसके बाद आता है seventy nine A section seventy nine A में किस बारे में कहा गया है कि जो गवर्नमेंट है उसके पास पावर होगा किसके बारे में चेंज जो भी रोल ऑफ़ हल्का पंचायत या ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल है उसको चेंज करने का टाइम टू टाइम वक्त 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 उस चीज़ को चेंज करने का पावर होगा किसके पास? गवर्नमेंट के पास। इस, ये किसमें कहा गया है? सेवेंटी नाइन ए में कहा गया है। ये तो था हमारा चैप्टर नंबर थर्टीन यहाँ पे ख़त्म होता है। इसके बाद हमारा लास्ट चैप्टर आता है chapter number fourteen. Chapter number fourteen किसके साथ डील करता है? मिसलिनियस के साथ डील करता है। तो इसमें section eighty eighty one, eighty two, eighty three ये आता है। तो एटी एटी किस सेक्शन एटी डील करता है किसके साथ? Power to make rules all, जो भी पावर होगा रूल्स बनाने का वो हमेशा किसके हाथ में रहेगा? गवर्नमेंट के ही हाथ में रहेगा। ये चैप्टर नंबर फोर्टीन सेक्शन एटी में दिया गया है। और एटी वन में क्या दिया गया है? सेक्शन ऑफ सेक्शन एटी वन में जो भी बा बाई लॉ होगा उसको कौन हैंडल कर सकता है? वो हल्का पंचायत ही हैंडल कर सकता है। अगर उनको किसी भी स्कीम को अगर इम्प्लीमेंट करने में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, अगर उनको कुछ नया रूल या रेगुलेशन बनाना पड़ रहा है, बनाना पड़ रहा है, तो वो वो बना के उस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकता है, बाई लॉ बना सकता है। वो किसके हाथों में है? हल्का पंचायत के हाथ में। ये किसके बारे में कहा गया? ये किस में कहा गया? एटी वन में। सेक्शन एटी टू में किस बारे में कहा गया कि डिस्पाइट एज टू प्रॉपर्टी जो सॉरी डिस्प्यूट डिस्प्यूट जो भी प्रॉपर्टी के डिस्प्यूट होगा 82 में क्या कहेंगे वो कौन हैंडल करेगा? वो गवर्नमेंट हैंडल करेगा। गवर्नमेंट का डिसीजन जो होगा वो फाइनल डिसीजन होगा। ये किस में कहा गया है? 82 में। और लास्ट 83 83 में क्या कहा गया है कि जो j&k village panchayat act 1958 है उसको किस से रिप्लेस किया गया है? जो अभी हमने पढ़ा 1989, जो PANCHAYATI Raj ACT 1989 है उसके साथ रिप्लेस किया जाएगा। ये किस में कहा गया है? 83 में। ये हुआ हमारा टोटल 83 सेक्शन, 86 सेक्शन। इसमें हमने जो भी इंपॉर्टेंट है सब कुछ पढ़ा है। तो इसमें ये 14 चैप्टर हो गए। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.